देखिए, पहली बात तो ये है कि Delhi सरकार जो है, आम आदमी पार्टी की Delhi सरकार लगातार अपनी जिम्मेवारियों से बच के भागने का प्रयास कर रही है और इसीलिए आज माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी Delhi सरकार को फटकार लगाई, क्योंकि Delhi सरकार अपनी वाटर मैनेजमेंट को तो ठीक नहीं कर रही है। जो टैंकर माफिया है वो Delhi के अंदर पुरजोर है, उसके ऊपर Delhi सरकार कोई कार्रवाई नहीं कर पा रही है, जैसा कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है। Haryana तय सीमा से ज़्यादा पानी Delhi को दे रहा है, ये हम बार बार बता चुके हैं। लेकिन जो Delhi के एलजी ने भी कहा था कि Delhi सरकार का पहला काम तो ये है कि जो उसके बैराज हैं वो उनकी समय पे सफाई करवाए। गाद बैराज में जमी हुई है, वाटर मैनेजमेंट ठीक नहीं है, पानी वहाँ का वेस्ट हो रहा है। लेकिन जिम्मेदारियों से बच के भागने के लिए Delhi के नेता, खास तौर पे जो उनकी जल मंत्री हैं आतिशी जी, वो उलझुल बयानबाजी करती हैं। Delhi के अंदर अगर बिजली संकट है तो उत्तर प्रदेश पे आरोप लगा दो, पानी का अगर संकट है तो Haryana के ऊपर आरोप लगा दो। जबकि Delhi सरकार को जिस वक्त ये उन्होंने घोषणा की कि मुफ्त पानी देंगे, मुफ्त बिजली देंगे, तो उनको इस बात का विश्लेषण भी करना चाहिए था कि जैसे जैसे आबादी बढ़ेगी पानी का प्रबंध कैसे होगा, बिजली का प्रबंध कैसे होगा। बजाय अपने कर्तव्यों के पालना करने के, बजाय अपनी जिम्मेदारी को समझने के, इस तरह के आरोप लगा के जिम्मेदारी से बच के नहीं भागा जा सकता। अगर सरकार का मुखिया जेल में है तो एक बात तो आप समझ के चलिए कि सरकार चल नहीं सकती, क्योंकि सरकार के अंदर दिन प्रतिदिन निर्णय करने होते हैं, डिसीजंस लेने होते हैं, और जो व्यक्ति जेल में है, कानूनी प्रक्रिया हमारी इस तरह की है कि डे बाय डे के जो निर्णय है वो हो ही नहीं सकते। और इस तरह मैं तो ये कहूँगा कि एक तरह से ये एडमिनिस्ट्रेशन पैरालिसिस है। Delhi के अंदर एक तरह से सरकार पंगु हो चुकी है केवल अरविंद केजरीवाल की सत्ता लोलुपता की वजह से।